नमस्कार दोस्तों, RK MAHI MATHEMATICS CLASSES में आप लोग का स्वागत है। आज हम फिर से संस्कृत में जो ग्यारह चैप्टर लेकर आए हैं, जो व्याघ्रात पथिक कथा के आधार पर आप लोग देख रहे हैं। ऐसे वीडियो देखने के लिए आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बेल आइकन प्रेस करना पड़ेगा। ये संस्कृत में टेंथ क्लास के विद्यार्थियों के लिए काफ़ी उत्तम और काफ़ी अच्छा सहयोगी है दोस्तों। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा बात ना करते हुए। यहाँ पर देखिए व्याघ्रात पथिक कथा है। यहाँ पर ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर इसमें जो है आपको दिखाई दे रहा है पाँच क्वेश्चन है, जिसमें पांचों क्वेश्चन जो किस तरह के बोर्ड में पूछा जाता है वो आप लोग को समझ में आ जाएगा। ऐसे लिखाने पर पांच क्वेश्चन का जवाब एक ही जैसा होता है, थोड़ा सा इधर अदल बदल के होता है, लेकिन यहाँ पर पांच प्रश्न है, जवाब एक ही है। तो पांचों प्रश्न को समझ लीजिए आप लोग। यहाँ पर दिया हुआ है व्याघ्रात पथिक कथा के लेखक कौन है, इस पाठ से क्या शिक्षा मिलती है। ध्यान दीजिएगा, व्याघ्रपथिक कथा कहाँ से लिया गया है और इसका लेखक कौन है तथा इससे क्या शिक्षा मिलती है। उसके बाद है व्याघ्रपथिक कथा से शिक्षा मिलती है, ठीक है। और भी सारे प्रश्न आप लोगों को देखने को मिल रहा है, हम तो पांच ही बताएं, मतलब छः है। व्याघ्रपथिक कथा में मूल संदेश क्या है, व्याघ्रपथिक कथा के संक्षेप में अपना शब्दों में लिखे, व्याघ्रपथिक पाठ पाठ पांच वाक्यों में परिचय दें। तो ऐसे छः प्रश्नों का जवाब आपको एक ही मिलेगा। यहाँ पर देखिए व्याघ्रपथिक कथा के अनुसार क्या कह रहे हैं, यहाँ पर क्या कह रहा है, व्याघ्रपथिक कथा हितोपदेश ग्रंथ से मित्र लाभ खंड में ली गई है। किससे ली गई है? हितोपदेश ग्रंथ से ली गई है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। इसके लेखक नारायण पंडित है। इस कथा में एक बूढ़ा बाघ लोभी पथिक को फंसाने के लिए हाथ में एक सोने का कंगन लेकर तालाब में तट पर पुकारते हैं और पथिक इस स्वर्ण कंगन को तालाब में स्नान करने के ग्रहण करो। यह बात सुनकर पथिक बाघ से जल में फंस जाते हैं। ध्यान दीजिए, कभी भी इंसानों को ज़्यादा लोभ नहीं करना चाहिए, यही लोभ इंसानों को खतरा बन जाता है। तो जिस प्रकार बूढ़ा बाघ ने वो तो शिकार कर नहीं सकता था, तो इसलिए वो सोने के कंगन लेकर और पथिक को बुलाएं और स्नान करके ही लेने के लिए कहा। जब तक स्नान करते उसको क्या किया, शिकार कर लिया। ध्यान दीजिएगा, स्नान करने के लिए प्रवेश करता है वैसा ही महा कीचड़ में फंस जाते हैं, तब बाघ ने पकड़ लेता है और मारकर खा जाता है। यही है लोभ करने से आपको क्या फ़ायदा मिला। इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि लोभ का परिणाम विनाशकारी होता है। आप लोग समझ गए होंगे। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर टू आपका कह रहा है व्याघ्रपथिक कथा के आधार पर आधार पर बताएं कि दान किसको देना चाहिए। तो ध्यान दीजिएगा, इस पाठ के आधार पर दान गरीबों को देना चाहिए जो आप पर उपकार नहीं किया हो। तो जो उपकार नहीं किया उसको दान देना चाहिए, क्योंकि औषधि रोगी और सहयोग के रोगियों का नहीं दिया जाता है। समझ गए, औषधि दिया जाता है किसको, रोगी को, ये नहीं से सहयोगी को दिया जाता है, सहायक को दिया जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग कहाँ देखेंगे, तीन नंबर। सात्विक दान क्या होता है, पाठ के आधार पर उत्तर दे। सात्विक दान सात्विक दान स्थान, समय एवं उचित व्यक्ति का विचार करने करके दिया गया है, सात्विक दान कहलाता है। मतलब जो सात्विक दान उसे कहते हैं जो देने योग्य है, जो लेने योग्य है, उसी को सात्विक दान कहते हैं। उसके बाद है सात्विक दान किस काल, स्थान एवं पात्र ध्यान में रख कर दिया जाना चाहिए, सात्विक दान कहलाता है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार मेरा क्या कहता है, पथिक पथिक वृद्धा बाघ की बातों में क्यों आ गए? पथिक ने वृद्धा बाघ के द्वारा सोने का कंगन की बात सुनकर सोचने सोचा कि ऐसे भाग से ही मिलता है, लेकिन अपने मन में सोचा कि जिस कार्य में खतरा हो उसे नहीं करना चाहिए। फिर भी वह लोभ में आकर सोचा, धन कमाने के कार्य में खतरा तो होता ही है। इसी तरह पथिक ने लोभ में आकर वृद्धा बाघ की बात में आ गए। तो ये इनका कहने का मतलब था धन कमाने वाला तो बिना खतरा मोले धन तो कमा नहीं सकता है, इसलिए वृद्धा बाघ के बातों में आ गए। वृद्धा बाघ ने पथिक को फंसाने के लिए किस तरह का भेष रचाया, तो इसको मतलब इस आंसर को जानने के लिए आप लोग वीडियो पर बने रहें। चलिए इसके साथ ही और भी क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, बाघ ने पथिक को पकड़ने के लिए क्या चाल चली, या फिर ऐसे भी पूछा जा सकता है वृद्धा बाघ पथिक को पकड़ने में कैसा फल हुआ था। और ऐसा भी पूछा जाता है धार्मिक व्यक्ति ने वृद्धा बाघ को क्या उपदेश दिया था। चलिए वो व्यक्ति जो था बाघ जो वह क्या था, धार्मिक था, समझ गए, वो उनके उपदेश में वो आकर फंस गए। तो ध्यान दीजिए क्या कहना चाहते हैं, वृद्धा बाघ ने पथिक को फंसाने के लिए पकड़ने के लिए एक धार्मिक वेशभूषा रचना तालाब और किनारे में पथिक को सोने का कंगन लेने के लिए कहा। तब जो है पथिक बोला, तुम हिंसक हो, इसीलिए तो विश्वास के पात्र नहीं हो। फिर भी बाघ बोला, सुनो पथिक, पहले जवानी अवस्था में अनेक गाय और मनुष्य को खाकर मारकर खाया हूँ, जिसके कारण यहाँ पर देखिए, जिसके कारण वंशहीन हो गया। तब एक धार्मिक व्यक्ति ने मुझे उपदेश दिया कि तुम दान पुण्य करो तो पाप मुक्त हो जाओगे। तब से मैं प्रतिदिन स्नान करने वाले व्यक्ति को दान के रूप में सोने का कंगन देता हूँ। इस बात को इस बात को सुनकर पथिक के जाल में फंस गए और इस प्रकार बाघ पथिक को क्या किए, पकड़कर पकड़ने में सफल हुआ। तो ऐसे राज रचाएं पथिक ने, बाघ ने। अब चलिए अब हम लोग फिर से नया चैप्टर शुरू करते हैं, जो आप लोग को कर्णवीर कथा के बारे में आप लोग को ज्ञात होगा। से कर्ण जो था किसका पुत्र था, कुंती का पुत्र। चैप्टर नंबर बारह में आप लोग देख रहे हैं। कर्ण दानवीर पाठ के आधार पर दान के महत्व को वर्णन करना है। कर्ण दानवीर पाठ के आधार पर दान का महिमा का वर्णन करना है। और तीसरा प्रश्न आप लोग से क्या पूछा जाता है, यहाँ पर देखा जाए कर्ण दानवीर पाठ के आधार पर दान की विशेषताओं का वर्णन करें। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, कर्ण जब कवच और कुंडल इंद्र को दान में दे देता है तब शल्य कर्ण को रोकते हैं और इस पर कर्ण दान की महानता को, विशेषता को बतलाते हुए कहते हैं कि दान मनुष्य की का सर्वश्रेष्ठ गुण है, क्योंकि दान स्थित रहता है जब तक कि जबकि शिक्षा समय के साथ समाप्त हो जाते हैं, वृक्ष भी नष्ट हो जाते हैं और जलाशय भी सूख जाते हैं, लेकिन दान दिया गया दान कदापि समाप्त नहीं होता है। इस तरह के कर्ण जो है दान के विशेषताओं के बारे में वर्णन करते हैं। चलिए अगला प्रश्न को हम लोग देखते हैं। कर्ण दानवीर पाठ का वर्णन अपने शब्दों में करें या कर्ण दानवीर पाठ का पांच वाक्यों में परिचय दे या कर्ण का कवच और कुंडल की विशेषता क्या थी, इस तरह के हम लोग जानना है। कर्ण जो है सूर्य का पुत्र था, उसने उसे जन्म से ही कवच और कुंडल प्राप्त था। कवच और कुंडल की विशेषता यह था कि जब उसके शरीर में कवच और कुंडल रहे तब तक उसको दुनिया की कोई भी शक्ति मार नहीं सकता है। फिर भी वह अपना कवच और कुंडल इंद्र के दान में दे दिया। मतलब कर्ण एक ऐसे दानवीर थे जो कोई भी उनको सूर्य उदय से समय अगर कुछ भी मांग लेता तो उनको देने में कोई प्रकार की संकोच नहीं करती। उसी प्रकार इंद्र ने छल से उनको कवच और कुंडल दे दिए। फिर अगला हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन में, कर्ण से दानवीरा पाठ के नाटककार कौन थे? कर्ण इनका पुत्र था, उन्होंने इंद्र में दान को क्या दिया? दानवीर कर्ण ने इंद्र को दान में क्या दिया? और तीन वाक्यों में उत्तर दे। यहाँ पर देखिए कर्णस्य दानवीरा पाठ के नाटककार भास है। कर्ण कुंती का पुत्र था, दानवीर कर्ण इंद्र को दान में अपना कवच और कुंडल दे दिया। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आप लोग बने रहिए वीडियो पर। और यहाँ पर कुछ और भी बाकिया जो है कवच और कुंडल दे दिया। क्वेश्चन नंबर चार में हम लोग देखते हैं, कर्ण की चरित्र का विशेषताओं का वर्णन करें। कौन कौन था, उनकी क्या विशेषता थी? तो कर्ण जो था कुंती पुत्र था, वह सत्यवादी और मित्रता का विश्वास पात्र था, इसीलिए महाभारत के युद्ध में कौरवों के पक्ष से युद्ध किया। उनके शरीर जन्मजात कवच और कुंडल विद्वान थे, जबकि कवच और कुंडल उनके शरीर से अलग नहीं होता तब तक कर्ण को कोई मारना संभव नहीं था। तो इस तरह के हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव को भी डील करेंगे। कर्ण दानवीर पाठ के आधार पर इंद्र के चरित्र का विशेषताओं को लिखे। तो इंद्र जो था स्वर्ण इंद्र जो था स्वर्ग का राजा था। उन्होंने महाभारत में अपने पुत्र अर्जुन के विजय दिलाने के लिए ब्राह्मण का रूप धारण किया और छल से कर्ण को कवच और कुंडल दान में मांग लेता है ताकि युद्ध में अर्जुन कर्ण से जीते नहीं। इस तरह के छल इंद्र भगवान ने करते हैं जो स्वर्ग के राजा है। ठीक है ना। तो अपने पुत्र को जिताने के लिए उन्होंने कौन कौन से कर्म किए, यहाँ पर देखिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, कर्ण दानवीर पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो यहाँ पर देखिए इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि दान ही मनुष्य का सर्वश्रेष्ठ गुण है, क्योंकि दान स्थिर रहता है, जबकि शिक्षा के साथ साथ समाप्त हो जाती है। वृक्ष भी नष्ट हो जाते हैं और जलाशय भी सूख जाते हैं, लेकिन दान कभी भी समाप्त नहीं होते हैं। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लिए होंगे। और इसे बता दो से एक से लेकर आपको बता दें, एक से लेकर आपको दस तक की जो है पार्ट आपका इस वीडियो में मिलेगा होम पेज में। और पूरे वीडियो को देखना है तो चैनल जो है टेलीग्राम के चैनल को लिंक भी इसमें डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ से भी आप लोग टेलीग्राम चैनल पर देख सकते हैं या व्हाट्सएप पर भी देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इतना ही कहकर अपने बातों को समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत और जय श्री राम। ठीक है दोस्तों, चलते हैं हम लोग, आज के लिए इतना ही।